हमेशा हॉलिडेज में अकेला रहने से तंग आकर हमारे में क्यारेक्टर डिसाइड करते हैं कि सिर्फ हॉलिडेज के लिए एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में रहेंगे एक दूसरे के साथ टाइम गजारते हुए बात जरा आगे चली जाती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको हॉलिडेट ये 2020 की एक हॉलिड रोमैंटिक मूवी एक्स्पेंट करने वालो अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज ये लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा अब बिना किस दरीके एक्स्पेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हमारी में करेक्टर स्लोन हमें दिखाई जाती है ये टाइम क्रिस्मस का था जब सब लोग इसे मिलकर सेलिबरेट कर रहे थे तो स्लोन इसमें थोड़ी सी इंट्रेस्टेड नहीं थी नॉर्मल से अपड़े बहन कर वो अपने फैमिली को मिलने के लिए आके उसकी मदर को ये देखकर बहुत ही बुरा लगता है स्लोन का ब्रेक अप होए सिक्स मांस हो चुके थे पर अभी भी उससे उबरी नहीं थी इसकी मदर ने किसी और के साथ उसे सेट अप करने का ठ्राई किया था विजस्लोन ने उस आदमी को फिर से कॉल नहीं किया उसकि सेटर भी उसे समझाने की कोशिश कर दिया विजस्लोन किसी की भी बात नहीं मानती हो getir कि सूधन के घर पर आंट सूजन भी आई थी सुजन डिवर्स थी और हर एक holiday के लिए किसी और को लेकर आती थी उसने कहा कि मेरी date से में ओल में वेली थी Sloan को अच्छा नहीं लगता सुजन ने कहा कि मैंने सिर्फ उसे holiday के लिए यहाँ पर लाय हुआ है holiday में अकेले रहने से अच्छा किसी को date कर लो उसके बात उसे डम कर देगी तरलल में हम अमारे और एक मेंन क्यारेक्टर जैक्सन को देखते है वो एक लड़की को डेट कर रहा था और अब तक वो सिर्फ दो ही डेट पर गए थे और तीसरी डेट पर वो अपने पैरेंट से मिलवाने के लिए उसे लेकर आई थे जैक्सन कहता है कि शायद तुम्हारे पैरेंट्स को लगेगा कि हम दोनों बहुत ही सीरियस है पर लड़की कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं है पैरेंट्स ने जैक्सन को देखा तो उसे पकड़ी लिया था उस लड़की की सारे फोटो उसका सारा घर उसे दिखा रहे थे मदर उसे कहकर जाती है कि तुम दोनों के साथ सोने से हमें कोई भी प्रॉलम नहीं है जैक्सन को यह सब बहुत ही वियर्ड लग रहा था उस लड़की से ब्रेक अप करने वाला था पर दब भी वो लड़की उसके साथ इंटिमेट हो जाती है इसके बाद क्रिस्मस के लिए सब लोग एक दूसरे को गिफ्स दे रहे थे स्लोन को उसकी सिस्टर ने पजामा गिफ्ट किया था जोसे थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता जैक्सन को भी उसकी गर्फरेंड ने गिफ्ट दिया वो पहले उसके साथ सीरियस नहीं था इस वज़े से उसके लिए कुछ भी गिफ्ट लाता नहीं इस बात से हो बहुद ही जादा अपसेट हो गयि गहेत यह मैरे परेन्ट के घर में तुम मुझसे इंटिमेट हो सकते हो और मेरे लिए गिफ्स पसंद नहीं आये थे तो इससे रिटन करने के लिए शॉप में आ जाते हैं जैक्सन काउंटर पर बता रहा था कि उससे रिफंड चाहिए पर उससी स्टोर केडिट दे रहे थे इस बात पर उसका जगड़ा चालो हो गया स्लोन ने कहा कि लाइन में और भी लोग है तुम्हें यहां से चले जाना चाहिए वो भी काउंटर पर रिफंड मंगती है और उससे भी मिलने निवाला था ये दोनों बात करने लगे और एक दूसरे का क्रिस्मस कितना घटिया था इस पर वो डिसकस करते हैं लाइन में इनके से डम कर दिया यह हॉली डेट का आइड़ा जैक्सन को बहुत ही अच्छा लगता है उसने कहा कि हम अगर रियल डेट को घर पर लेकर जाए तो एक दूसरे को जच करेंगे और बहुत कुछ इंसेकुरिटीस हमें आती रहती है अगर हम सिर्फ हॉली डेट के लिए एक डेट बन सकते हैं वह स्लोन इस बात के लिए मना कर देती है जैक्सन ने अपना कार्ड उसे दे दिया और कहा कि इस बात पर तुम जरा सोच लेना स्लोन को उसकी मदर बार बार कॉल करती रहती है अलग अलग लड़कों से मिलवाती रहती है आज उसने एक फारुग नाम का लड़ में सोचा था और जैक्सन को कॉल कर देती है और नियुयर्स सेलिब्रेट करने के लिए क्लब में आके बास बास के लोगों को जच करने लगते और बहुत मजे करते वहाँ पर एक कबल था तो जैक्सन उन्हें देखकर कहा कि आज प्रपोस होने वाला है जैक्सन को स्लोन का बहुत ही अच्छा लगता है तो उसे अच्छे से कॉम्प्लिमेंट कर भाता है स्लोन ने कहा कि यह बेस्ट है मैं कैसे भी कपड़े बैंसकती हूं और तुम मुझे जज़ भी नहीं करोगे पार्टी में स्लोन की आन सुजन भी आई थी अब उसके साथ कोई और लड़का थ देते हैं और लास्ट में दोनों एक साथ ही रहते हैं जैक्सन ने बुझा कि तुम्हारा दिल किसने थोड़ा था स्लोन गयती कि उसका नाम था लूक वह बहुत ही अट्रेक्टिव था और उसने स्लोन पर चीट किया था उस रिलेशनशिप के बाद किसी भी रिलेशनशिप स्लोन वाश्रूम गये और वहाँ पर एक लड़की बहुत ही डिस्टरब थी क्योंकि उसकी ड्रेस पर रेडवाइन गिर चुकी थी यह वही लड़की थी जिसे उसका बॉइफ्रेन आज प्रोपोस करने वाला था उसकी सारी फ्रेंड्स उसे अपना ड्रेस देने के लिए पर उसके बारेमें पूषना मत इसके बार्डे में बहुत मजे किया एक फेमस मूवी का सीन वो करने लगे जिसमें स्लोन का ड्रेस टूट जाता इस वज़े से वो नीचे गिर गए जैक्सन जब वाश्रूम गया तभी 12 बज गए थे सब लोग एक दूसरे को किस कर रहे थे और स्लोन को बहुत ही अक्यला महसुस होता है घर ड्रॉप करते वे जैक्सन ने स्लोन को कहा कि मुझे तो बहुत मज़ा आया था हम दोनों 10 डे आ चुका था और अब भी स्लोन सिंगल ही थी वो अके लिए एंज़ाइ करने वाली थी और उसके फ्रेंड को उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है फ्रेंड्स ने कहा कि तुम जैक्सन को क्यों नहीं कॉल करती स्लोन कहती कि मुझे सिर्फ अकेला रहना है और रिलक्स करना है वहां से उठकर चली गई और खुद के लिए चॉकलेट्स बाइक कर रही थी तब उसे मॉल में लूग दीख जाता है वह अच्छे इसे ड्रेस नहीं थी इस वज़ेसे उसे बहुत ही इंबरेसिंग लगता है लूग के साथ उसकी गर्फरेंड फैले से टीवी है वह स्लोन डिस्टब होकर भाहर आ गए और कहती कि लूग को इतनी अच्छी गर्फरेंड कैसी मिल गए उसे एज में बहुत ही कम थी और स्लोन को ये बात बहुत ही पुरी लगती है जैक्सन कहता है कि लूग सिर्फ उसके साथ इसलिए क्योंकि वो कोई भी कमिट्मेंट नहीं स्लोन बहुत सारे चॉकलेट्स लेकर आई थी वो ये सब कुछ खाना चाहती थी वो जैक्सन को ओफर करती है तो पहले दो मना करता है पर बात में उसके साथ वो एंजॉय करने लग गया जैक्सन ने कहा कि तुमने मुझे कॉल क्यों नहीं किया मैं तुम्हारे साथ पर क्या हम एक दूसरे के साथ इंडिमेट हो सकते जैक्सन को इस बात से कोई भी प्रॉलम नहीं था पर स्लोन गहती है कि अगर एक दूसरे से हम अटेश्ट हो गए तो बड़ी प्रॉलम हो सकती है इसी वाज़ों से विदावड एनी फिसिकल रिलेशन्शिप वो सिर्फ ए है कौन स्लोन ने कहा कि हम एक दूसरे के सीरियस नहीं है अब अलग-अलग होलिडेश पर एक दूसरे से मिलने लग थे इस्टर के ब्रंश के लिए फिर से मिलते हैं स्लोन की आंड सुजन फेसे किसी और को लेकर आई थी मदर को स्लोन और जैक्सन के अरेंजमेंट के बारे म नहीं कर सकती मैं दुमारे लिए जाल नहीं नहीं देखना चाहती जैक्सनन स्लोन के लड़िकों ज़्यादा नहीं होता उसके भी के बारे में बताने लग गया उसे भी बहुत बुरा लगा था पर इससे मिला था उस रात भी किसी और लड़की के साथ इंटिमेट हुआ था स्लोन की लाइफ में ऐसा कोई भी नहीं है आज रात पार्टी करते हैं यह दोनों बहुत ही जदा ड्रंक हो जाते हैं अगली सुपा अगरे को किसी को भी डेट नहीं कर सकती अगर ऐसे ही तुम होलीडे पर आना चाहते हो तो एक दूसरे के साथ एक बार इंटिमेट होकर देखो शायद तुम दोनों में कुछ केमेस्ट्री हो और बात आगे बढ़ पाए यह बात सुनना इन दोनों को बहुत ही वीर लगता ह स्लोन ने कहा कि तुम ऐसा कैसे सजेस्ट कर सकती हो अपनी मदर का मजा लेने के लिए उसने जैक्सन से कहा चलो हम बात रूम में चलते हैं इसके बाद वो दोनों डारेक्टली फौर्ट आप जुलई पर मिले वो लेक के बास अपने फ्रेंज के साथ सेलिबरेट कर रहे थे स्लोन कहती है कि मुझे समझ में नहीं आता आदमियों का पड़ा के साथ इतना अपसेशन की हुए तब ही अजानक से पड़ा का फोर्ट यह जैक्सन की उंगली कट जाती है सब लोग बहुत ही डर गए थे उन्होंने सैंड में से उसकी उंगली निकाली और इसे वो आइस में डाल देते है वो से होस्पिटल में लेका जा रहे थे पर बच्चों को इस तरीके से अखिला नहीं छोड़ सकते तो जल्दी से स्लोन को उसने जाने के लिए का वो बेचा स्लोन के बाद वो जैक्सन को घर पर लेकर आई उसने उसका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखा था उन दोनों में एक मुव्मेंट गुजरता है जैक्सन को बात जरा वीर्ड लगी उसने अपने फ्रेंड से बात कि और खा कि शायद हम दोनों में फिलिंग्स आ रही है स्लो इसका मतलब है उसे भी तुम्हारे लिए फिलिंग्स है वेडिंग के शॉपिंग करते हुए जैक्सन ने स्लोन को कॉल लगया स्लोन को लग रहा था कि उसे वेडिंग पर आने के लिए पूछ लेगा पर जैक्सन गयता है कि किसी और को हमें वेडिंग में लेकर आना बार में मिलने के बाद स्लोन जैक्सन से पूछ थी यह तुम्हारे और सुजैन के बीच में कुछ होने वाला है जैक्सन कहता कि मुझे पता नहीं स्लोन ने कहा कि आज रात तुम्हें फारुक के साथ ही रहूँगी स्लोन गुस्साओकर गयती है कि अब मैं हुरीडे के दूसरे को पसंद आ गए थे डांस करते करते सुजैन के पेर में चोट आके तो फारुक उसकी हेल्प कर देता है इसके बाद हॉलविन आ चुका था स्लोन और जैक्सन यहाँ पर फिर से मिलते हैं अब सुजैन और फारुक एक दूसरे को डेट कर रहे थे यहाँवर लुक साथ आया और उसकी गल्फरेंड प्रेग्नन थी जब नहीं देखा तो इस बात से बहुत ही जादा डिस्टर बोजाती है उसकी सिस्टर से उसने कुछ पील्ज ले लिए उसकी सिस्टर को बात में रियलेज हुआ कि उसने उसे गलत पील्ज दे दी यह पील्ज डायरी आके घर छोड़ते छोड़ते ही स्लोन को इमर्जंसी आके उसका हालोइन का कॉस्ट्यूम बहुत ही टाइट था उसे निकलने की वह बहुत कोशिश कर दिये तो जैक्सन ने उसे हेल्प कर दिये जल्दी जल्दी बातरूम चलीए पर तब तक एकसिड़न्ट हो चुका था जैक् राद उसके साथ ही सो गया सुबह वही तो एक दुसरे के पास थे जैक्सन उसे किस कर लेता है उसके बाद दोनों इंटिमेट हो गए इसके बाद स्लोन कहती कि तुम्हें यहां से जाना चाहिए जैक्सन को बहुत इंबरसीन लगी तब वहाँ पर सुजैन की सिस्टर आ जा पर स्लोन से कि जैक्सन ही जायगा जैक्सन को इस बात से बहुत होता है만 उसने अपने फ्रेंड सेंका क्यों वह फिर्फ से उससे नहीं मिल सकता फ्रेंड ने का कि जानबुच पर तुमयें जाना चाहिए थैंस गिविंग पर फिर से सुजैन किसी और को लेकर आई थी स्लोन ने सुजैन से पुचा कि फारुक का क्या हुआ सुजैन ने कहा कि हम दोनों के रिलेशनशिप शौट टाइम के लिए अच्छी थे डिनर बनाते बनाते वो माइक्रोवेव में जल गया मदर शॉटन को कहे थी कि मौल में जाकर कुछ लेकर आओ तभी जैक्सन आ جाता है वो भी उसके साथ क्या जैक्सन ने कहा कि क्या तुम प्रिटेंड करने वाले हो कि हमारे बीच में कुछ भी हुआ नहीं था श्रॉन उल्टा उसीको ब्लेम करने लग लग के Jackson ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ रुखना चाता था तुम हमेशा अपने फिलिंग से डरती रहती हो Sloan कहिती कि पहले तुमने मुझसे कहा था कि तुम मुझसे अट्रेक्टेंड नहीं हो Jackson कहते कि उस वक्त हम फर्स टाइम मिले थे मैं कुछ भी करकर तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाता था इसी वज़े से हर एक हॉलिडे के लिए मैं तुम्हारी टेट बना Sloan फिर भी उसके बाद मान नहीं रही थे Jackson कहता कि तुम्हारी लाइफ में कोई कितना भी अच्छा आजा है फिर भी तुम्हारे यही हाल होगा तुम अकेली रहोगी Sloan जब अकेली घर पर आई तुम मदर और सिस्टर ने कहा कि हम पता था कि ऐसा ही होगा क्योंकि हमेशा तुम अपनी फेलिंग से भागती रहती हो उसकी सिस्टर उसे समझाने की कोशिश कर रही थी Sloan ने कहा कि तुमने किसी और को केस कर लिया तुम मेरे वारे में बात ही मत करो ये सब उसकी सिस्टर का हस्बन सुन लेता है उस वज़े से इन में जगड़ा हो गया अचानक से जिस आदमी को सुजयन घर बर लेकर आई थी उसे हाट ड़ड़ाग आने लग जाता है जल्दी से हॉस्पिटल में चले गए हॉस्पिटल में उसे ट्रीट करने वाला डॉक्टर फारुक ही था फारुक को देखकर सुजयन को बहुत ही बुरा लगता है उसने कहा कि मेरी लाइफ में अच्छे आदमी हो के बहुत ऑपोर्चिनेटी थी पर हर एक को मैंने जाने दिया इस तरीके से उन से भागना है अच्छी बात नहीं थी उसने फारुक को देखा पर फिर भी उसे जानने देने वाली थी सुजयन कहती कि उससे कुछ बात करो सुजयन ने फारुक से कहा कि तुम्हें जानने देना ये बहुत ही बड़ी मिस्टेक थी प्लीज मुझे और एक चांस दो फारुक उसे एक्सेब्ट कर लेता है और दोने एक दुसरे के साथ बहुत खुश थे जैक्सन की जाने के बाद उसे बहुत मिस्ट कर रही थी अपने फोटोस देखकर उसे बहुत बुरा लगता है उसकी बिल्डिंग के बाहर उसका वेट कर दिया पर उसने उसे बात नहीं की क्रिसमस के वक्त अपने फैमिली के साथ वो मॉल में आई थी अजाने उसे जैक्सन दिखता है वो फिर से उसे जाने देने वाली थी पर उसकी नेफिय ने का कि यूनियोर्स ने तुमें एक सिगनल दिया है मैंने तुम्हारे साथ जो भी टाइम स्पेंट किया कि मेरी लाइफ का बहुत बेस टाइम था तुम्हारा मानना सही था मैं तुम्हें बहुत लाइक करती हूँ मैं डर गई थी और शायद ही मेरी लाइफ की बिगेस मिस्टेक हो सकती है मैं तुम्हें बहुत मिस करती हूँ मैं सिर्फ हॉलिडेज के लिए नहीं तो हमेशा दुमारे साथ रहना चाहती हूँ जैक्सन उसे मना करका चैनल लग गया पर बात में हो हस देता है ये दोनों एक दुसरे को हग करकर किस करते है इसे एक मुमेंट के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेशन अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा ये बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकों दाने मत भूलिएगा हम वेज़े मिलेंगे और एक नेमियों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये